हेलो एवरीवन तो गाइस आज हम बनाएँगे कुछ नया, कुछ अच्छा और कुछ सिंपल सा। जब घर में कुछ नहीं होता है तो दो तीन चीज़ें होती हैं तो उनसे हम कैसे बहुत अच्छी सी चीज़ बना सकते हैं और उससे पेट भी भर जाए और टेस्टी भी हो तो वही आज हम बनाने वाले हैं। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आएगी गाइस तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने प्यारे से कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपको कोई शिकायत भी है तो वो भी ज़रूर करिएगा। और अगर आप मेरी और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सारी वीडियोस का अपना लिंक दे दूँगी, वहाँ पे जाके आप इजीली देख सकते हैं और SUBSCRIBE कीजिएगा चैनल को। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने लिए है दो आलू, ये बड़े आलू हैं दो, और यहाँ पे लिया है मैंने एक Onion यानी कि प्याज। और ध्यान रखिएगा गाइज़, जो प्याज है वो आप लें या ना लें आपकी मर्ज़ी है। तो कद्दूकस में दो तीन साइड्स दिखा रही हूँ मैं आपको। तो जो मीडियम वाली साइड है जो नॉर्मली घर में होती है उसमें आपको इसको कद्दूकस करना है या, यानी कि इसको ग्रेट करना है। आलू को पूरा ग्रेट कर लेना है और प्याज को भी ग्रेट कर लेना है। और जो ये आलू है घिसने के बाद में ये मेरा हुआ है one cup plus one third cup. और मैंने प्याज को भी ऐसे घिस लिया है और ये हुआ है हमारा वन फोर्थ कप। दोनों को हम इसको मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें मैं डालूँगी Poha. और Poha कैसे बनता है गाइज़ आपको मार्केट में मिल जाएगा इजीली। ये Poha डाल रही हूँ मैं one third cup plus two tablespoon. ये जो Poha होता है वो जो राइस होते हैं, चावल होते हैं, उनसे बनाया जाता है। ये आपको इजीली मिल जाएगा। ये इसलिए डाला है मैंने इसमें, जो इसमें लिक्विड निकलता है, जो पानी छोड़ता है ये, तो उसको सोख लेता है Poha. तो आप इसकी जगह Corn Flour यूज़ कर सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देता है। पर आप लोगों को वो अच्छे नहीं मिल पाता है, इजीली अवेलेबल नहीं हो पाता है, इसलिए मैंने इसमें Poha डाला है। वरना तो आप पोहे की जगह Corn Flour डाल सकते हैं टू tbsp. और यहाँ पे मैंने घी लिया है वन एंड हाफ टेबल स्पून। आप इसे चाहे तो वन टीस्पून में, हाफ टी स्पून पे, इवन बिना घी डाले भी बना सकते हैं। ये घी इसलिए लिया है मैंने, इससे बहुत अच्छा कलर आता है, फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो अब बिल्कुल हल्के आंच पे मैंने इसको पिघला लिया है, मेल्ट कर लिया है। जैसे ये मेल्ट होता है, ध्यान रखिएगा गाइस, बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जो आपकी फ्लेम है वो बहुत कम होनी चाहिए जब आप इस पे वो मिक्सचर डालेंगे। तो अभी जो मिक्सचर मैंने बनाया था उसको पाँच मिनट हो गई है रखे हुए, पोहे ने सारा का सारा लिक्विड सोख लिया है। अब मैं लास्ट में इसमें Salt डाल रही हूँ और Salt डाल रही हूँ मैंने इसमें डाला है हाफ टी स्पून। इसे फटाफट जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी मिक्स करना है।
वो इसलिए अगर आप इसको जल्दी मिक्स नहीं करेंगे तो फिर से ये पानी छोड़ देगा, फिर से आपको उसमें Poha डालना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि और Poha डालना है, पानी छोड़ दिया है तो आप डाल सकते हैं। अब या तो आप गैस इस टाइम पे बंद कर दीजिए या फिर बिल्कुल लो कर लीजिए और जो आपने मिक्सचर बनाया वो सारा मिक्सचर मैं इसमें डाल रही हूँ। और डालने के बाद में हम इसी बड़ी सी चमचे से या किसी स्पून से जिससे भी आपको सही लगे उससे आप इसको फैला लें और शेप में जिस भी शेप में आप चाहें उस शेप में आप इसको कर लें। मैं इसको गोल शेप में बना रही हूँ। गाइस ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। आपको एक चीज़ मैं दिखाऊँ, बताऊँगी, डिफरेंस बताऊँगी कि Corn Flour डालने से क्या डिफरेंस होता है और खाली Poha डालने से क्या फ़र्क होता है। तो देखिए गाइस कितनी अच्छी सी शेप हो गई है इस चमचे से। और जैसे आप शेप बना लेते हैं, अब इसको आप मीडियम या हाई फ्लेम पे कर सकते हैं कुछ देर के लिए, फिर मीडियम पे कर सकते हैं। तो ये ऑलमोस्ट आपका मीडियम और लो पे रहेगा, कभी-कभी बीच में हाई भी कर सकते हैं। तो गाइज़ आपको कैसे पता चलेगा कि आपको उसे कितनी देर में पलटना है? तो आपको उसे तीन या चार मिनट के लिए इसको एक तरफ से सेकना है, फिर आपको इसको पलटना है। और अगर आप चाहते हैं इसमें अच्छे से इक्वल कलर आए तो आप बीच-बीच में जब इसको पलट लेंगे तो ऊपर से चमचे से दबाते हुए इसको सेकेंगे, इससे इसमें बहुत प्यारा सा कलर आएगा। तो गाइज़ मैं आपको दिखाती हूँ पलटते हुए ये टूट सकता है। तो देखिए जैसे ही मैं इसको पलट रही हूँ तो ये टूट गया, राइट। इसे टूटने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट मैं आपको बता देती हूँ अगर आप इसमें Corn Flour डालेंगे यानी कि मक्की का आटा, Corn Flour को मक्की का आटा भी कहा जाता है, अगर आप उसको डालेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। बाइंडिंग बहुत अच्छी हो जाती है, आलू के साथ वो बाइंडिंग बहुत अच्छी दे देता है। तो अब हमने क्या किया, इसको ऐसे ही गाइस हम सेकते हुए उल्टा पलटा करते हुए हम इसको सेकेंगे, जैसा भी आपको कलर चाहिए उसके हिसाब से। हम्म, आप लोगों ने कई बार मुझे बोला कि Corn Flour मिलने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, इसीलिए मैंने आपको उसमें Poha डाल के बताया है कि पोहे से भी कैसे आप इसको बना सकते हैं। और गाइज़ आपको पता है बहुत सिंपल है, जब भी मेरे पास कुछ ऐसा लगता है कि बाहर जाना पड़ेगा कुछ लेने के लिए, सब्जियां लाने के लिए और कुछ भूख लग रही है बहुत तेज़, तो मैं ये बना के खा लेती हूँ किसी भी टाइम, इवन <laughs> डिनर पे भी खा लेती हूँ। मैं एक्चुअली बहुत ज़्यादा लेज़ी हूँ तो इसीलिए मैं ये काम करती रहती हूँ। तो आप भी कर सकते हैं, वैसे मत कीजिएगा, टाइम से हर चीज़ अच्छी लगती है, नाश्ते में बहुत टेस्टी लगता है ये। तो गाइज़ इसको आप बनाइए, खाइए और आपके घर में अगर बच्चे हैं उन्हें भी बहुत पसंद आएगा। और ये टोमेटो केचप के साथ में यानी कि सॉस के साथ में बहुत टेस्टी लगता है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर कुछ ना हो घर में तो फटाफट बनाने के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। और एक ही इसमें आपका बहुत दो लोगों का आराम से इसमें पेट भर जाता है क्योंकि हैवी बहुत होता है। तो guys enjoy and keep watching, till then bye bye.